Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुर्ती कटिंग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर अपने कपड़े को चार भाग में इसे फोल्ड कर लिया है। यहाँ चार भाग में कपड़े को बिछा लेंगे हम। मैंने यहाँ कुर्ती की लंबाई पर पहले से निशान लगा लिया है। हमें जितनी भी कुर्ती की लंबाई चाहिए हम उसमें दो इंच प्लस कर देंगे और कुर्ती की लंबाई पर निशान लगा लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ शोल्डर पर निशान लगा रही हूँ। हमारे शोल्डर है बारह इंच, तो उसका आधा लेंगे तो छः इंच पर मैंने यहाँ निशान लगाया है। उसके बाद हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। आर्म होल के निशान से हमने जितना हम शोल्डर में निशान लगाया है उससे आधा इंच ज़्यादा हम आर्म होल का निशान लगाएंगे, तो यानी साढ़े छः इंच का हम निशान यहाँ पर आर्म होल के लिए लगाएंगे। अब हम इन दोनों निशानों को मिला देंगे। इसके बाद हम आर्म होल की गोलाई देंगे। तो आर्म होल की गोलाई देने के लिए यहाँ हम पीछे वाले भाग में पौने दो इंच की हम आर्म होल की गोलाई देंगे। यहाँ हमारा चौ चौंतीस चेस्ट का कुर्ती कटिंग कर रहे हैं। हमने यहाँ पौने दो इंच की आर्म होल की गोलाई दे दी है। इसके बाद हम पौन इंच कम कर कर एक गोलाई और देंगे। देखिए अंदर के भाग से यहाँ हम पौन इंच यानी आधे में से भी आधा भाग हम यहाँ पर कम करेंगे और यहाँ पर गोलाई देंगे। इस तरह ये हमारा बाहर वाला जो भाग रहेगा वो बैक पार्ट का रहेगा और जो अंदर वाला भाग फिर हम कटिंग करेंगे वो फ्रंट पार्ट का रहेगा। अब इसके बाद हम अपर चेस्ट का निशान लगाएंगे, यानी हम जो हमारी कंधी का निशान लगाया है वहाँ से नाइन इंच नीचे हम एक निशान लगाएंगे। देखिए हमने यहाँ पर नाइन इंच पर निशान लगा लिया है। अब हम चेस्ट की चौड़ाई पर निशान लगाएंगे। चेस्ट की चौड़ाई पर निशान लगाने के लिए हमें चेस्ट का जो भी हमारा मेजरमेंट आया है उसे चार से डिवाइड करना है। यहाँ हमारा थर्टी सिक्स इंच है चेस्ट, तो हम उसे चार से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा नाइन इंच। अब नाइन इंच में हमने आधा इंच प्लस कर लिया है। इसी तरह से आधा इंच हम कमर और हिप के पार्ट में भी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ साढ़े नौ इंच पर एक निशान लगाया है। हमारे चेस्ट का चौथा भाग प्लस हाफ इंच। उसके बाद हम यहाँ मार्जिन के दो इंच का निशान लगाएंगे। साढ़े नौ इंच का निशान लगाने के बाद हम यहाँ दो इंच पर एक मार्जिन का निशान लगाएंगे। अगर आपको स्पेस ज़्यादा चाहिए मार्जिन के लिए तो आप यहाँ पर ढाई इंच का भी निशान लगा सकते हैं। इसके बाद हम चेस्ट का निशान लगाने के बाद हम कमर पर निशान लगाएंगे। पहले हमने जो चेस्ट के हमारा निशान लगाया है उसको इस तरह से सीधा मिला लेंगे। देखिए हमने यहाँ निशान को सीधा मिला लिया है। अब इसके बाद हम अपने शोल्डर से वेस्ट का निशान लगाएंगे। तो हमारे शोल्डर से वेस्ट का जो मेज़रमेंट हमारे यहाँ है चौदह इंच पर।
हम कमर का निशान यहाँ पर चौदह इंच पर लगाएंगे। यहाँ हमने चौदह इंच पर एक निशान लगा लिया है। इसके बाद हमारा जो भी कमर का मेजरमेंट है उसको भी हम चार से डिवाइड करेंगे। तो चार से डिवाइड, यहाँ हमारा कमर का मेजरमेंट थर्टी टू इंच है तो उसे हमने चार से डिवाइड करेंगे तो एट इंच आएगा और एट इंच में हम यहाँ पर हाफ इंच प्लस करेंगे। जिस तरह हमने चेस्ट में आधा इंच का मार्जिन लिया था वैसे ही यहाँ पर भी हम आधा इंच का मार्जिन लग लेंगे। यहाँ मैंने आठ इंच पर सॉरी साढ़े आठ इंच पर एक निशान लगाया है और उसके बाद हम फिटिंग के लिए निशान लगाएंगे तो यहाँ पर भी हम दो प्लस करेंगे। कमर के निशान को भी हम यहाँ ऐसा सीधा मिला लिया है। कमर का निशान लगाने के बाद अब हम हिप का निशान लगाएंगे। हिप का निशान मैं यहाँ बीस इंच पर लगा रही हूँ, पर किसी को अगर चाक ऊपर चाहिए तो हम यहाँ पर इसे सत्रह या अठारह इंच पर भी रख सकते हैं। यहाँ इन्हें चाक छोटे चाहिए थे तो मैंने यहाँ पर बीस इंच पर निशान लगाया। नॉर्मली हम वहाँ पर अट्ठारह इंच पर हमारे हिप का निशान लगाएंगे। इसके बाद हिप यहाँ चाक हिप का निशान लगाने के बाद हम यहाँ पर भी जो हमारा हिप का मेजरमेंट है उसे फोर से डिवाइड करेंगे पहले और उसमें हाफ इंच प्लस करेंगे। मैंने यहाँ साढ़े नौ इंच पर निशान लगाया है और उसके बाद ढाई इंच का मार्जिन यहाँ पर रखेंगे। यहाँ फुल लेंथ मेरी थर्टी इंच है और उसमें टू प्लस किया तो थर्टी टू इंच पर निशान लगाया। ये हमारे तीनों निशान लग गए हैं। अब हमें इन्हें मिला देंगे। जैसे हमने निशान लगाए हैं वैसे स्केल की सहायता से उनको मिला देंगे। इसके बाद एक सीधा निशान हम चाक के लिए सीधा निशान इस तरह से लगा लेंगे। यहाँ हमारी कुर्ती की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे कट कर लेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर आर्म होल के बाहर वाले हिस्से को कट करेंगे। उसके बाद हम बाहर वाला बैक पार्ट अलग निकाल कर फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.